प्रदान मंत्री के मन की बात में हर इंदोरी को गरू अपने इंदोर पर देखिए और बोलिए प्याराओ कि जब भी स्वच भारत अभियान की बात आती है तो इंदोर का नाम आता ही आता है क्योंकि इंदोर ने स्वच्चता के समद में अपने विशेस पहचान बनाई है और इंदोर के नागरिक इसके अभिनादन के अतिकारी भी है हमारे इंदोर कई वर्सों से स्वच्च भारत रैंकिंग में पहले नमबर पर बना हुआ है अब इंदोर के लोग स्वच्छ भारत के इंदोर कई वर्षों से स्वच्छ भारत रैंकिंग में पहले नमबर पर बना हुआ है अब इंदोर के लोग स्वच्छ भारत के इस रैंकिंग से संतोस्माकर के बैठना नहीं चाहते हैं वे आगे बढ़ना चाहते हैं, कुछ नया करना चाहते हैं, और उन्होंने क्या मन में ठान ली हैं? उन्होंने वाटर प्लस सीटी बनाए रखने के लिए जी जान से जुटे हुए हैं, वाटर प्लस सीटी यानि एशा सहर जहां बीना ट्रिट्मेंट के कोई भी सिवेच किसी स सारवजनीक जलसरोत में नहीं डाला जाता हैं, यहां के नागरिकों ने खुद आगया कर अपनी नालियों को सीवर लाइन से जोड़ा हैं, स्वच्छता अभियान भी चलाया हैं और इस विजह से सरस्वती और कान नदियों में गिरने वाला गंदा पानी भी काफी कम हुआ है और सुधार नजना रहा है, आज जब हमारा देश आजादी का अमुर्त महुत सो मना रहा है, तो हमें याद रखना है कि स्वच्छ भारत अभियान के संकल्प को हमें कभी भी मंद नहीं पढ़ने देना है, हमारे देश में जितने ज्यादा शहर वाटर प्लस सीटी होंग ये उतना ही स्वच्छता भी बढ़ेगी, हमारी नदिया भी साफ होगी और पानी बचाने की एक मान्मिय जिम्मेवारी निभाने के समस्कार भी होगे ब्याव, राम तो बोल दो कमेंट में सोचल डिस्टेंजिंग पालन के साथ पहनना है मास्क स्पेसल रिपोर्ट एवन यूनिक वीडियो के लिए सब्सक्राइब जरूर करें